नमस्कार दोस्तों, तो कल है नाइन्थ सितंबर, इसका मतलब इंडिया पे लॉन्च होने वाला है Realme 8i। इसके बारे में तो आपको मालूम ही होगा, तो इसलिए कल के लॉन्च होने से पहले आखिरी बार मैं आपको बता देता हूँ कि Realme 8i पे एग्जैक्टली क्या डिजाइन होगा, क्या स्पेसिफिकेशन होगा और क्या Price होगा, जिससे आपको लॉन्च से पहले ये मालूम चल जाए कि जब इसका पहला सेल होगा तो आपको क्या लेना चाहिए, Realme का स्मार्टफोन लेना चाहिए या फिर इस Price में अवेलेबल दूसरा कोई फोन लेना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो बिना कोई वक्त का। आज का वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप GADGET WORLD चैनल पर नए हैं और ऐसे वीडियो आगे भी देखना चाहते हैं तो GADGET WORLD चैनल का सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो पहले तो हम बात करेंगे इस Realme 8i के डिजाइन के बारे में। जैसे कि देख सकते हैं ये जो स्मार्टफोन एग्जैक्टली दो कलर में आएगा, एक का नाम होगा स्पेस ब्लैक, दूसरे का नाम होगा स्पेस ब्लू। इस स्मार्टफोन का थिकनेस होगा 8.2 मिलीमीटर और इसका वेट होगा 190 ग्राम। और इस स्मार्टफोन के पीछे आपको normal polycarbonate glossy back cover देखने को मिलेगा। डिस्प्ले में आपको मिलेगा 6.59 inch full HD plus IPS LCD display. ध्यान रखना आपको सुपर एमोलेड देखने को नहीं मिलेगा। इसका स्क्रीन टू बॉडी रेशियो होगा ऑलमोस्ट 91% के आसपास। इसमें आपको 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले रेट, उसके साथ 180 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट मिलेगा। और Realme के इस Price पॉइंट के बाकी सभी स्मार्टफोन के जैसा इसमें भी आपको कोई गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन देखने को नहीं मिलेगा। प्रोसेसर में आपको मिलेगा हीलियो जी नाइंटी सिक्स प्रोसेसर, जो कि इस प्रोसेसर के साथ इंडिया का पहला स्मार्टफोन होने वाला है। कैमरे में आपको मिलेगा 52 और 2 मेगापिक्सल का बैक कैमरा, उसके साथ 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा। मतलब ये जो camera setup exactly Redmi 10 Prime के जैसा ही है। बैटरी में आपको मिलेगा 5000 एम एच बैटरी, उसके साथ 18 वाट का चार्जर और जो कनेक्टिविटी वो आपको डेफिनेटली यूएसबी टाइप सी मिलेगा। ये जो स्मार्टफोन सिर्फ दो ही वेरिएंट पे आएगा, four G B RAM, sixty four G B memory और six G B RAM, one twenty G B memory. इसका रैम का क्वालिटी होगा L P D D R four X और इसका मेमोरी का क्वालिटी होगा यू एफ एस 2.2 और इसके साथ आपको definitely two plus one card slot भी देखने को मिलेगा। और जैसे कि आपने देखा है कि रिसेंट टाइम में लगभग सभी कंपनी आपको डायनामिक रैम मतलब वर्चुअल रैम का फीचर दे रहा है, तो Realme इस स्मार्टफोन के साथ आपको दस जीबी तक डायनामिक रैम या फिर जिसे हम कहते हैं वर्चुअल रैम का एक्सपेंशन देगा। अगर इसके कुछ बाकी के फीचर के बारे में बात करते हो, आपको इसमें साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट मिलेगा, Realme UI version 2 होगा जो कि एंड्रॉइड 11 के ऊपर बेस्ड मिलेगा और 3.5 एम जैक भी होगा। तो अब जो सबसे मेन चीज, ये जो स्मार्टफोन एग्जैक्टली किस Price पॉइंट पे लॉन्च होने वाला है, आप देखिए Realme 8i तो मतलब Realme 8 से थोड़ा सा कम Price में लॉन्च होगा। पहले मतलब एग्जैक्टली दो हफ्ते पहले Realme 8 का जो बेस वेरिएंट उसका Price था 15,000 रुपए, लेकिन Realme वालों ने रिसेंटली उसका Price 1,000 रुपए बढ़ा दिया है। इसका रीजन क्या है, क्योंकि Realme 8i को एग्जैक्टली उस Price पॉइंट में फिट करना है। अभी Realme 8 जो फोर जी वेरिएंट उसका Price इंडिया में है 16,000 रुपए। तो देखिए ऑलरेडी Realme वालों ने इधर स्पेस बना दिया है। और ये जो स्मार्टफोन इसका स्पेसिफिकेशन जो Realme Narzo 30 लॉन्च हुआ है जिसका Price है 13,500 रुपए, उससे तो डेफिनेटली ज्यादा में बिकेगा और मेरे ख्याल से एक हजार रुपए ज्यादा में बिकेगा, जिससे कि लोग अभी भी वो जो नार्जो 30 वाला स्मार्टफोन है उसे लोग खरीदते रहे। तो इसका मतलब ये जो Realme 8i जितना मुझे लग रहा है इसका बेस वेरिएंट का Price होगा चौदह हजार पांच सौ रुपए, क्योंकि अगर चौदह हजार पांच सौ रुपए में बिकता है तो इसके साथ Realme 8 के Price का डिफरेंस होगा पंद्रह सौ रुपए के आसपास और इसके साथ Narzo 30 4G का Price का डिफरेंस होगा ऑलमोस्ट एक हजार रुपए के आसपास। तो अभी हर वीडियो के जैसे इस वीडियो में आपको कहूंगा कि ये जो स्मार्टफोन की आपको लेना चाहिए या फिर नहीं। आप देखिए जब ये स्मार्टफोन कब लॉन्च होगा तो मैं इसके साथ इस Price पॉइंट में अवेलेबल बाकी स्मार्टफोन के कंपैरिजन वीडियो तो आपके लिए जरूर बनाऊंगा, लेकिन फिर भी अभी मैं आपको एक चीज कह सकता हूँ, पंद्रह हजार रुपए पे जो Redmi Note 10s वाला स्मार्टफोन है मेरे ख्याल से वो स्मार्टफोन आपको better value for money provide करेगा इस Price पॉइंट में, क्योंकि देखिए उसमें आपको 64 मेगापिक्सल क्वाड कैमरा सेटअप मिलता है। हाँ ये मैं मानता हूँ कि उसमें आपको 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, लेकिन इसमें आपको जो 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल रहा है, रिफ्रेश रेट का मतलब क्या है, आपके डिस्प्ले में 120 एफपीएस का कंटेंट सपोर्ट होगा। अभी मैं आपसे पूछूंगा दुनिया पे किसी जगह पे दिखाइए कि किसी साइट पे आपको 120 एफपीएस का कंटेंट देखने को मिलेगा। अगर आप यूट्यूब में देखेंगे उसमें मैक्सिमम 60 एफपीएस का ही कंटेंट देखने को मिलेगा। तो इसका मतलब ये जो डिस्प्ले रेट ये 90 हर्ट्ज हो या फिर 120 हर्ट्ज हो, एटलीस्ट आज के दिन में तो ये हमारे कोई मदद नहीं करेगा। हो सकता है कि फ्यूचर में मतलब अगले 2-3 साल में यूट्यूब में या फिर बाकी स्ट्रीमिंग साइट में ऐसा कुछ ऑप्शन होगा जिस, जिसमें हमें 90 एफपीएस या फिर 120 एफपीएस का कंटेंट देखने को मिलेगा, तब हाई रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले बहुत ज्यादा काम में आएगा। लेकिन आज के दिन में हाई डिस्प्ले रेट नहीं, हाई टच सैम्पलिंग रेट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इसमें भी हमें 180 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट मिलेगा। उस Redmi के फोन में भी आपको 180 हर्ट्ज टच सैम्पलिंग रेट मिलेगा। तो मतलब इस मामले में दोनों सेम ही है। और अगर आप Redmi को उस फोन के साथ जाएंगे तो आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले भी देखने को मिलेगा। तो इसलिए लॉन्च से पहले मैं आपको एक ही चीज कहना चाहूंगा, चौदह हजार पांच सौ रुपए में ये जो स्मार्टफोन लॉन्च होने वाला है ठीक ठाक है, Helio G ninety six latest processor के साथ आ रहा है, लेकिन फिर भी अगर मैं मेरी बात करूं तो मैं पंद्रह हजार रुपए में Redmi Note 10s के साथ ही जाना चाहूंगा। वैसे अभी आप मुझे नीचे कमेंट में जरूर बताना कि अगर आपका बजट है पंद्रह हजार के आसपास तो क्या आप इस Realme 8i वाले स्मार्टफोन के साथ जाना चाहेंगे या फिर इस Price में अवेलेबल Redmi या फिर दूसरे किसी ब्रांड के साथ जाना चाहेंगे। इसके बारे में मुझे नीचे कमेंट में कहना बिल्कुल ही मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक stay tuned and always remember, think positive, be positive. Thank you.